Hello everyone, welcome at my channel. School से जस्ट आने के बाद मैं आ गई हूँ छत पर वीडियो शूट करने। गर्मी बहुत है, मतलब मुझे बहुत स्वेटिंग हो रही है, आ, लेकिन मुझे आज वीडियो शूट करना था। मैंने सोच लिया था कि आज मुझे वीडियो शूट करना ही है। थंबनेल देखकर आप समझ ही गए होंगे कि मैं आज के वीडियो में क्या शेयर करने वाली हूँ। जी हाँ, मैं अपने बालों को कैसे वॉश करती हूँ यही मैं आप लोगों के साथ बताने वाली हूँ। देखिए, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ कि हमारी लाइफ में जो सबसे बड़ा असर होता है वो स्ट्रेस का होता है। हमारी सॉरी हमारी जो फिजिकल हेल्थ है या हमारे हेयर की ग्रोथ है, मतलब या फिर आ, हमारी प्रोग्रेस है, किसी भी चीज़ पे जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम बनती है वो स्ट्रेस बनती है। तो कैसे भी करके इससे बच के रहे, खुश रहने की कोशिश करें। देखिए, मतलब मैं कोई यहाँ पे मोटिवेशनल स्पीच नहीं दे रही हूँ, पर ये जो मेरा एक्सपीरियंस रहा, एक्चुअली मेरी लाइफ में एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी हुई थी। अब वो क्या हुई थी मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं करने वाली, क्योंकि सबकी लाइफ में कुछ ना कुछ होता है और ना ही मैं कोई यहाँ पे मोटिवेशनल स्पीच दे रही हूँ। तो उससे निकलने में ना मुझे कई साल लग गए और मतलब वो इतनी मतलब बहुत बड़ी बड़ा लॉस था हमारे लिए। तो उसके बाद मेरे बाल ना इतने से हो गए थे, मतलब इतने से निकल निकल के निकल इतने एक दिन में इतने इतने बाल निकलते थे, सारे ही निकल गए थे। इतनी सी चोटी बनती थी, इतनी पतली सी बनती थी, और जो मुझे पहले से नहीं जानता था उनको लगता था कि इसके बाल ही नहीं है। मतलब मुझे खुद भी ना मतलब एक शर्म सी आने लगी थी कि मतलब मेरे बालों को क्या हो गया है। फिर मैंने क्या करना शुरू किया, थोड़ा वक्त के साथ चीज़ें नॉर्मल हुई, लंबा का हालांकि काफ़ी लंबा टाइम लग गया। और मैंने अप योगा मैं हमेशा से ही पहले से करती हूँ, लेकिन उस चीज़ को मैंने थोड़ा उसको ज़्यादा योगा ज़्यादा करना शुरू किया। और देखो, लाइफ में कुछ चीज़ें ऐसे होती है, आप योगा कर लो, कुछ भी कर लो, फिर भी आपको निकलने में एक बहुत लंबा टाइम निकलता है, लगता है उस चीज़ से निकलने में। फिर मैंने क्या किया, योगा का जो टाइम ड्यूरेशन था और बढ़ाया। मैंने अपने माइंड को अलग जगह डाइवर्ट करना शुरू किया और अपनी केयर करनी शुरू की। तो फिर जैसे मैं हॉस्टल में थी ना, मैं आंवला रीठा और शिकाकाई से हेयर वॉश किया करती थी और मेरे बाल इतने हैवी थे, ये बात है 2008-9 के आसपास की, कि आ, मेरे बाल उस टाइम मैंने मेरे बालों में कोई तेल भी नहीं लगाता था। <laughs> मैं अपनी फ्रेंड्स के पीछे पीछे घूमती थी, प्लीज़ मेरे बालों में कोई तेल लगा दो, और वो सब मुझे एक ही बात कहते थे कि हमसे आपके बालों में तेल नहीं लगता, क्योंकि आपके बालों में ना हमारी उंगलियां ही नहीं घूमती है, इतने हैवी है। तो मेरी एक फ्रेंड हुआ करती थी अम्बा, अगर वो वीडियो देख रही हो तो, जैसा उसका नाम था वो इतनी ही हिम्मत वाली भी थी। वो हमेशा संडे वाले दिन मेरे बालों में तेल लगाया करती थी। आ, फिर चलो ये तो तब की बात थी, लेकिन जब आफ्टर स्ट्रेस उस टाइम में मैं अपने मैंने अपने बालों की केयर, अपनी खुद की भी केयर करना छोड़ दिया था।
लेकिन फिर मैंने लाइफ को पहले की तरह बनाने की सोचा कि ठीक है, जो हो गया वो सब लाइफ का पार्ट था और सभी के साथ कुछ ना कुछ ऐसा होता है जिससे हमें निकलने में एक लंबा टाइम लगता है, लेकिन निकल जाता है इंसान, वक्त सबको हर चीज़ से निकाल देता है। मैंने फिर वही आंवला रीठा शिकाकाई लगाना शुरू किया और आप बिलीव नहीं करेंगे, मुझे नहीं पता आप लोगों का क्या एक्सपीरियंस रहता है इस चीज़ को लेकर। अगर मैं मतलब दो या तीन बार ही हेयर वॉश करती हूँ उससे तो मेरे बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं, लेकिन टाइम की कमी लगा लो या कुछ भी लगा लो, मोस्टली मैंने शैम्पू यूज़ करना शुरू कर दिया है। वैसे अभी भी मैं शैम्पू अलग अलग ब्रांड के यूज़ करती हूँ, कभी कोई कभी कोई, मतलब ट्राई करके देखती हूँ कि कोई मुझे आ, कोई मेरे बालों को जम जाए, जिससे कि मेरा ये जो इतना झंझट है आंवला रीठा शिकाकाई भिगोना लगाना और वो प्रॉब्लम से मैं निकल जाऊँ। लेकिन अभी तक मतलब अभी तक भी मैं इस चीज़ को ट्राई कर रही हूँ, लेकिन मुझे एक भी शैम्पू में वो बात नहीं लगी, बिल्कुल भी नहीं लगी जो आंवला रीठा शिकाकाई के घोल में है। मतलब इतने महंगे महंगे, अब मैं किसी शैम्पू की बुराई नहीं कर रही, ठीक है <laughs> कोई ऐसा हो सकता है किसी को मतलब किसी को सूट करती हो ये सब चीज़ें, लेकिन मुझे बिल्कुल नहीं करती। एक तो मुझे डेंड्रफ की इतनी प्रॉब्लम है, सर्दियाँ आते ही इतना डेंड्रफ हो जाता है हद से ज़्यादा। मैंने डॉक्टर से भी इस चीज़ के लिए कंसल्ट कर लिया, उनकी आ, उनके कहने पे भी मैंने जो उन्होंने जो शैम्पू मुझे सजेस्ट किए वो भी मैंने लगा के देख लिए, सब वेस्ट, सीरियसली सब वेस्ट है। मैं ऑनेस्टली आप लोगों को बता बता रही हूँ, मतलब कुछ टाइम तक ही वो आपको रिजल्ट देते हैं और फिर इतने एक्सपेंसिव शैम्पूज़ पे पैसे वेस्ट करना फिर मुझे कोई समझदारी नहीं लगी। <laughs> अब ऐसा नहीं है कि मुझे पैसे से कोई वो है, लेकिन देखो मेहनत का बहुत होता है और ऐसे ही कहीं हम नहीं दे सकते। मुझे ऐसा लगता है कि पैसा बहुत मेहनत का होता है और इसको पानी में फेंक देना कोई समझदारी नहीं है। तो फिर मैं अपने वही रूटीन पे आने वाली हूँ अब, आंवला रीठा सिक्का रीठा और शिकाकाई पे। अब मैंने जो कल हेयर वॉश किया था वो इसी से किया था, बहुत लंबे टाइम बाद, क्योंकि अब मैं थक चुकी थी और कल में ही मुझे इतना मतलब इतना फ़र्क लगा अपने बालों में, ऐसे निकल रहे थे, मैं इतनी परेशान हो गई थी। तो मैंने सोचा अब बहुत हो गया बालों के साथ एक्सपेरिमेंट, बहुत टेस्ट कर लिए शैम्पूज़ को, अब मुझे केवल जो मेरा पुराना नुस्खा है मुझे वो ही उसी पे ही चलना है। देखिए, जिस दिन मुझे हेयर वॉश करने होते हैं उससे एक दिन पहले मैं चार पांच साबुत आंवला के टुकड़े लेती हूँ, सूखे वाले, ठीक है, सूखे वाले जो आंवला के होते हैं ना उनको आ, उनको और पाँच छः रीठा को कूट कर उनकी गुठली निकाल के अलग और उनको मिलाकर एक कढ़ाई में भिगो लेती हूँ और थोड़ी सी मुल्तानी भिगो एक अलग बर्तन में भिगो देती हूँ। और अगली सुबह जो मैंने जिस कढ़ाई में मैंने आंवला और रीठा को भिगोया था उन्हें उबाल लेती हूँ। उबालने के बाद उन्हें ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। जब वो ठंडी हो जाते हैं तो उसके जो आंवला और उस जो रीठा है उस कढ़ाई में उनको अच्छे से मैश कर लेती हूँ। मैश करने के बाद उनको छान लेती हूँ और जो मुल्तानी मैंने भिगोई हुई थी और जो ये मेरा रीठा और आंवला का घोल है उन सबको आपस में मतलब मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करने के बाद मैं अपना हेयर इनसे वॉश करती हूँ। तो इसमें क्या होता है कि जो आप नॉर्मल मार्केट के शैम्पू यूज़ करते हैं उनसे बहुत ज़्यादा झाग बनता है, लेकिन इससे ज़्यादा झाग नहीं बनेगा। शायद आपको एक दो बार में तो ऐसा लगे कि मेरे हेयर वॉश हुए ही नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। थोड़ा सा आपको बालों में लगाने के बाद कुछ टाइम के लिए छोड़ना पड़ता है और अपने बालों को रब करते रहिए तो वो थोड़ा लगेगा कि झाग बन रहा है, पर वो वाला झाग आपको नहीं मिलेगा जो आपको मार्केट के शैम्पूज़ में मिलता है। जब आपके बाल धुलते हैं ना तो आप एक ही बार में एक अलग एक्सपीरियंस फील करेंगे।